आज हम लेकर आए हैं बालों के लिए बहुत बढ़िया हेयर सीरम, जिसे हम पतंजलि एलोवेरा जेल से बनाएंगे। पतंजलि एलोवेरा जेल में विटामिन ए, विटामिन बी और विटामिन सी मौजूद होता है, जो हमारे बालों के लिए बहुत अच्छा होता है। इसके इस्तेमाल से बालों की ग्रोथ बहुत अच्छे तरीके से बढ़ती है, स्कैल्प मजबूत होता है, जिससे हमारे बाल झड़ते नहीं हैं और डैंड्रफ की समस्या नहीं होती। डैंड्रफ से ही ज़्यादातर हमारे बाल झड़ते हैं और डैंड्रफ की समस्या होने से ही बाल सफ़ेद होते हैं। हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं star beauty care और आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही बढ़िया और इफेक्टिव हेयर सीरम, जिसके इस्तेमाल से बाल मुलायम, काले, घने हो जाएंगे। तो इसके लिए हम एलोवेरा जेल लेंगे। तो यहाँ पर आप मार्केट वाला एलोवेरा जेल भी ले सकते हैं और फ्रेश एलोवेरा जेल भी ले सकते हैं, दोनों का ही इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके बाद हम लेंगे vitamin E capsule. Vitamin E बालों के लिए बहुत बढ़िया होता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट का बहुत शानदार सोर्स होता है, जो सिर के टॉक्सिन को कम करता है और बालों की ग्रोथ को बढ़ाने में मदद करता है और आपके बालों को मजबूत बनाता है और स्कैल्प भी मजबूत होता है। इसके बाद यहाँ पर हमने पतंजलि एलोवेरा जेल लिया है और हम अपने बालों की ज़रूरत के अनुसार ले लेंगे। तो यहाँ पर हमने चार चम्मच इसे ले लिया है। और यदि आप चाहें तो घर में जो हम गमले वगैरह में लगाते हैं वो भी फ्रेश एलोवेरा जेल भी आप ले सकते हैं। और इसका इस्तेमाल हम सही तरीके से बालों में करेंगे तो बालों में जो बहुत सी समस्याएं होती हैं वो ख़त्म होने लगेंगी और बाल मजबूत होने लगेंगे। इसके बाद हम इसमें इस्तेमाल करेंगे कैस्टर ऑयल। कैस्टर ऑयल का इस्तेमाल बालों में बहुत समय से चला आ रहा है। इसके इस्तेमाल से बाल मजबूत होते हैं, जिसे हम अरंडी का तेल भी बोलते हैं। तो हमने यहाँ पर दो चम्मच ऑयल ले लिया है। कैस्टर ऑयल में ओमेगा सिक्स फैटी एसिड होता है और पोषक तत्व होते हैं, मिनरल होते हैं, जो हमारे बालों के लिए बहुत बढ़िया होते हैं। तो इसका इस्तेमाल बालों में कर सकते हैं, जो बालों की ग्रोथ को बढ़ाता है और बाल मजबूत करता है। तो इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और इस तरह से मिक्स करेंगे। इसके बाद हम इसमें vitamin E capsule इस्तेमाल करेंगे। तो इसमें हम दो vitamin e capsule ऐड कर देंगे। इससे बालों में शाइनिंग आती है, बाल चमकने लगते हैं और साथ ही साथ काले घने लंबे भी होने लगते हैं। तो इसका इस्तेमाल भी हम इसमें करेंगे। तो इसे हमने इस तरह से कट कर लिया है और मिक्स कर देंगे।
तो इसका जेल हम इसमें मिक्स करेंगे और इसके बहुत से फ़ायदे होते हैं। इसे आप फेस पर भी लगा सकते हैं। इसके हमने बहुत से वीडियो हमारे चैनल पर शेयर किए हैं, तो आप देख सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और ये काफ़ी इफेक्टिव होते हैं हमारे फेस और बालों के लिए। तो इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और इस तरह का मिक्स करने के बाद आप देखेंगे इसका कलर चेंज हो गया है और अच्छे से ये मिक्स हो गया है। इसके बाद हम अपने बालों पर इसे लगा लेंगे। तो इसे आप स्कैल्प पर लगा लें और बालों की टिप्स तक लगाएं। क्या होता है कि जब हम बालों में ऑयलिंग वगैरह करते हैं तो स्कैल्प पर तो लगा लेते हैं, लेकिन बालों की टिप्स तक नहीं लगाते। कभी-कभी ज़्यादा हम इसका ध्यान नहीं दे पाते। तो बालों की टिप्स तक भी हमें अच्छे से लगाना है, तभी बाल मजबूत होंगे, घने होंगे और लंबे होंगे। तो इस तरह से हम इसे लगा लेंगे। इस तरह से हम बालों पर लगा लेंगे और इसे हमें हल्के हाथ से मसाज करते हुए इस तरह से लगाना है। इसे हम एक घंटे तक बालों पर इसी तरह से लगा रहने देंगे। इसके बाद हम नॉर्मल पानी से धुलकर साफ कर लेंगे और यदि आप चाहें तो शैम्पू भी कर सकते हैं। इसके लिए आप कोई हल्का वाला शैम्पू लें जिससे बाल टूटेंगे नहीं, झड़ेंगे नहीं। नॉर्मल जो माइल्ड शैम्पू होता है या फिर हमने यहाँ पर आंवला रीठा शिकाकाई से शैम्पू तैयार किया है, वो भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, घर में बना सकते हैं। उसका वीडियो भी आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगा और लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और यदि आप चाहें तो इसे लगाकर ओवरनाइट भी छोड़ सकते हैं। और यदि आपको शैम्पू नहीं लगाना है, बस इसे नॉर्मल पानी से धुलकर साफ कर लें तो भी ये बहुत अच्छे से आपके बालों पर काम करेगा। और इस तरह से हमें टिप्स पर इस तरह से लगा लेना है। इससे क्या होगा, बाल हमारे मजबूत होंगे। और इसके बाद हम धुलकर साफ कर लेंगे तो हमारे बाल बहुत ही चमकने लगेंगे, घने, लंबे और काले हो जाएंगे। और सबसे ज़्यादा क्या होता है, बाल सफ़ेद होने लगते हैं तो वो भी समस्या ख़त्म हो जाएगी। तो इस तरह से जब आप इसका इस्तेमाल सप्ताह में दो तीन बार करेंगे तो आपको इसके फ़ायदे देखने को मिलेंगे। ऐसा नहीं है कि एक बार लगा लिया और इसके हमें कुछ भी फ़ायदे देखने को नहीं मिलते। तो इसका इस्तेमाल आप दो तीन बार कर सकते हैं, तभी आपको इसके फ़ायदे देखने को मिलेंगे। और ये आपको काफ़ी समय तक इसी तरह से आपको बालों में फ़ायदा पहुंचाएगा। और आपको हमारा ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और यदि हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से करें। Thanks for watching.